मेरे पास आप लोगों के बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे जिसमें आप कह रहे थे कि मैं Nikon Z5 की सेटिंग्स के बारे में एक वीडियो बनाऊं। हालांकि मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं Z6 II की सेटिंग्स के ऊपर, Z7 II की सेटिंग्स के ऊपर, और nikon के जितने भी कैमराज हैं उन सभी कैमराज की सेटिंग्स लगभग एक जैसी होती है। पर आपने कहा तो मुझे लगा कि चलो एक वीडियो बना देते हैं। सो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि Nikon Z5 के अंदर मेन्यू में क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। साथ ही साथ आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसमें आई मेन्यू को कस्टमाइज कर सकते हैं। और तीसरी चीज मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरीके से आप आपके कैमरा में दिए हुए कस्टम बटन्स को, कस्टम फंक्शन बटन्स को सेट कर सकते हैं। तो अपना कैमरा निकाल लीजिए और मेरे साथ साथ अपने कैमरा को सेट करना शुरू कीजिए। पेशेंस के साथ इस वीडियो को देखना क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है। जहां पर आप मिस कर जाओ वहां पे पॉज करो, रिवाइंड करो और दोबारा से देखो। तो सबसे पहले हम यहां पर काम ये करेंगे कि आपने जो भी अपने कैमरा के अंदर सेटिंग्स की हुई हैं उनको रीसेट करेंगे। और इसके लिए हमें जाना पड़ेगा फोटो शूटिंग मेन्यू में, और यहां हम जाएंगे रीसेट फोटो शूटिंग मेन्यू पर और हम करेंगे यस। और अब हमारी सेटिंग्स रीसेट हो गई हैं। और अब हम जाएंगे प्लेबैक मेन्यू में, और प्लेबैक मेन्यू में जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डिलीट। कॉमन सी चीज है, आपको पता है डिलीट से क्या होता है, आप इमेजेस को डिलीट कर सकते हो। यहाँ पर आपको मिलता है प्लेबैक फोल्डर। सो अगर आपने मल्टीपल फोल्डर बना रखे हैं तो उसके अंदर से आप किस फोल्डर की इमेजेस को देखना चाहते हो वो यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद आपके पास में ऑप्शन आता है प्लेबैक डिस्प्ले ऑप्शन, तो इसको एक बार हम प्रेस करते हैं और यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस हैं कि जब हम प्लेबैक कर रहे हैं अपनी इमेजेस को तो उसके ऊपर हम क्या देखना चाहते हैं। हम उसके ऊपर फोकस पॉइंट कहाँ पर था ये देखना चाहते हैं, या हम एक्सपोजर इन्फो देखना चाहते हैं, या हम हाईलाइट देखना चाहते हैं। इसी तरीके के आपको यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस मिलते हैं। तो जो भी चीज़ आप अपनी इमेज को प्लेबैक करते हुए देखना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और वो आपको वहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। अब अगला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है dual format recording PB slot, कि जब आपके कैमरा में दो स्लॉट होते हैं तो उसमें से अगर आप दोनों स्लॉट्स के ऊपर शूट कर रहे हो या आप एक के अंदर शूट कर रहे हो और दूसरे के अंदर आप उसका बैकअप ले रहे हो तो उसमें से कौन से स्लॉट के इमेजेस को आप देखना चाहते हो वो यहाँ पर आप डिसाइड कर सकते हो। तो ज्यादातर स्लॉट वन होता है, इसलिए हमने स्लॉट वन को यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है। इसके बाद में ऑप्शन आता है इमेज रिव्यू। इमेज रिव्यू का मतलब यह है कि जब आपने किसी इमेज को क्लिक किया है तो उसके बाद में क्या क्लिक होने के बाद आप इमेज का रिव्यू करना चाहते हो या नहीं। अगर आप इमेज रिव्यू करना चाहते हो तो आपके पास में यहाँ पर ऑप्शंस हैं ऑन और मॉनिटर ओनली। सो ऑन का मतलब यह है कि जैसे ही आप इमेज को क्लिक करोगे तो वो आपको व्यू फाइंडर के अंदर भी उसका प्रीव्यू दिखाएगा और साथ ही साथ बैक स्क्रीन के ऊपर भी प्रीव्यू दिखाएगा।
लेकिन आप जैसे ही उसको करोगे मॉनिटर ओनली, जो मेरे हिसाब से बिल्कुल सही सिलेक्शन होगा, तो इसके अंदर आपको सिर्फ मॉनिटर के ऊपर ही वो प्रीव्यू दिखाएगा। व्यू फाइंडर के थ्रू अगर आप इमेजेस को कैप्चर कर रहे हैं, आप व्यू फाइंडर यूज कर रहे हैं शूट करते टाइम पर, सो व्यू फाइंडर के अंदर अगर आपको प्रीव्यू दिखाई देगा तो डिस्ट्रैक्ट करेगा आपको। सो बेटर यह है कि आप यहाँ पर मॉनिटर ओनली लगा लें, पर यह कंप्लीटली आपकी चॉइस है, आपको किस तरीके से शूट करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो मैं यहाँ पर मॉनिटर ओनली लगा देता हूँ। इसके बाद में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है आफ्टर डिलीट। डिलीट करने के बाद में क्या होगा, जैसे ही आप किसी इमेज को डिलीट करेंगे तो वो क्या करेगा, तो नेक्स्ट इमेज दिखाए या प्रीवियस इमेज दिखाए या कंटिन्यू एज बिफोर रहे। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट इमेज लगा दीजिए ताकि जैसे ही आप डिलीट करेंगे तो नेक्स्ट इमेज आपको दिखाई दी जाएगी डिलीट करने के बाद। अगला हमारे पास ऑप्शन है रोटेट टॉल, तो इसको हम ऑन ही रखेंगे। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो आप जिस भी ओरिएंटेशन के अंदर इमेज को खींचेंगे वो वहां पर सीधी नहीं होगी। तो इसको मैं हमेशा चाहूंगा कि आप ऑन पे रखें, इसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद में copy images, slide show, rating, ये बिल्कुल नॉर्मल सी चीज़ है जिसको कि मैं कभी नहीं कहता कि आपको आपके कैमरा में करनी चाहिए, पर रेटिंग एक ऐसी चीज़ है जो कि अगर आप करना चाहो, आपको कोई इमेज पसंद आती है तो उसको आप यहीं पर ही रेटिंग दे सकते हो, वन स्टार टू स्टार आप कर सकते हो। ओके, अब इंपॉर्टेंट जो मेन्यू है वो हमारे पास में है फोटो शूटिंग मेन्यू, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और सेम इसी तरीके से अगला जो मेन्यू है वो है मूवी शूटिंग मेन्यू। तो इन दो के ऊपर आपको स्पेशली ध्यान देना है। तो सबसे पहले हम आते हैं फोटो शूटिंग मेन्यू के अंदर। तो सबसे पहली चीज आपको यहाँ पे दिखाई देती है स्टोरेज फोल्डर, मतलब ये कि आपको क्या फोल्डर का नाम रखना है आपके मेमोरी कार्ड में जिसमें कि इमेजेस जाएं, वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। अब हम यहाँ से इसको बैक कर देते हैं, सिंपल नाम है तो कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। और सेम यहाँ पर है आपको फाइल नेमिंग, यानी कि आप अपनी इमेजेस को किस नाम से सेव करना चाहते हो। जैसे बाय डिफॉल्ट आपको मिलता है डीएससी, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर भी आप अपने स्टूडियो का नाम या अपना नाम दे सकते हो, जो कि फाइल नेम डीएससी की जगह पर वो जो आप अल्फाबेट स्टार्टिंग में डालोगे वो आ जाएगा। इसके बाद में नंबर्स एज इट इज चलेंगे, राइट। तो इसको अभी हम बैक कर देते हैं। अब यहाँ पर आ रहा है role played by card in slot two, मतलब ये कि जब आप दो कार्ड्स यूज कर रहे हो अपने कैमरा में तो उसके अंदर जो सेकंड कार्ड है जो स्लॉट टू के अंदर है उसका रोल क्या रहेगा। तो यहां पर हमारे पास में ऑप्शन आता है overflow, backup, raw slot one, JPEG slot two. अब इन तीनों चीजों को हम एक बार समझ लेते हैं। तो ओवरफ्लो का मतलब यह है कि आपने अपनी मेमोरी को डबल कर दिया। तो जब आपका एक कार्ड भर जाएगा तो ऑटोमेटिकली सेकंड कार्ड के ऊपर वो इमेजेस को स्टोर करना शुरू कर देगा। और जो बैकअप का मतलब ये है कि जब एक कार्ड भर रहा होगा तो सेम उसकी कॉपी दूसरे कार्ड के अंदर बन रही होगी। मेरे हिसाब से ये ज्यादा बेटर ऑप्शन रहता है, क्योंकि अगर बाय चांस आपका एक कार्ड फेल होता है तो सेकंड कार्ड के अंदर आपकी इमेजेस का बैकअप होता है, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
और तीसरी चीज यहाँ पर यह है कि अगर आप रॉ प्लस जेपेग शूट कर रहे हो तो आप स्लॉट वन के अंदर रॉ फाइल्स को सेव कर सकते हो और स्लॉट टू के अंदर आप जेपेग को सेव कर सकते हो। सो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आपको इसको बैकअप पे रखना चाहिए। बाकी अगेन आपकी चॉइस, जैसा आप यूज करना चाहें वैसा आप अपने कैमरा को यूज कर सकते हैं। अब मैं इसको यहाँ पर बैकअप के ऊपर लगा देता हूं और आगे चलते हैं। आगे हमारे पास में है चूज इमेज एरिया। यहां पर आपके पास में ऑप्शन है F X, D X, one to one, sixteen by nine. So basically F X है full frame, Z five full frame camera है, सो आपको फुल सेंसर का कैप्चर यहाँ पे मिलेगा। डी एक्स यानी कि इस पे क्रॉप अप्लाई हो जाएगा 1.4x का। सो जो डी एक्स कैमराज होते हैं उसके अंदर जो आपको क्रॉप मिलता है सेम यहाँ पर आपको वो मिलेगा। वन टू वन अगर आप स्क्वायरिश इमेज खींचना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पर वन टू वन का ऑप्शन मिलता है। और सिक्सटीन बाई नाइन मतलब ये कि अगर आप टीवी फॉर्मेट के अंदर आप इमेज को खींचना चाहते हैं, सिनेमैटिक फॉर्मेट के अंदर खींचना चाहते हैं, तो वो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है। कई बार हमारे पास में एक फिक्स लेंस होता है, लेट्स से कि आप 50 mm का लेंस यूज कर रहे हैं, सो जो आपको इमेजेस मिलेंगी वो 50 mm की फोकल लेंथ के ऊपर मिलेंगी। पर अगर आपको थोड़ा सा जूम जाना है तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है डीएक्स पे जाने का। डीएक्स को जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो 50 mm की जगह आपको 75 mm की फोकल रेंज आपको मिलेगी। सो बेसिकली फोकल रेंज यहाँ पर चेंज नहीं हो रही है क्योंकि यहां पर 1.4 या 1.5 का क्रॉप अप्लाई हो जाएगा, इसलिए आपको इमेज थोड़ी सी जूम दिखाई देगी। सो कई बार हमारे को जरूरत पड़ जाती है कोई जूम इमेज को यूज करने की, ऐसे में हम डीएक्स को यूज कर सकते हैं। इमेजेस के अंदर जब आप डीएक्स अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर इमेज का रेजोल्यूशन भी घटेगा, लेकिन अगर आप डीएक्स यूज करते हैं वीडियो फॉर्मेट के अंदर तो वहां पर 4K के अंदर भी इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको सिर्फ जूम मिल जाएगा लेकिन आपकी वीडियो क्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ता। सो यहाँ पर आपको हमेशा इसको एफएक्स पे रखना है, पर अगर आपको जरूरत पड़े क्रॉप की तब आप डीएक्स के ऊपर जा सकते हैं। अब अगला है आपके पास में इमेज क्वालिटी। यहाँ पर आपके पास में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आपके पास में जेपेग मिलता है, आपको यहाँ पर NEF रॉ प्लस जेपेग मिलता है। मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि आपको रॉ प्लस जेपेग में शूट करना चाहिए, पर अगर आप सिर्फ जेपेग में ही शूट करते हैं तब आपके पास यहाँ पर जेपेग के भी ऑप्शंस हैं। जेपेग फाइन लगा लीजिए, बेस्ट क्वालिटी की जेपेग आपको मिलेगी। पर मेरे हिसाब से आपको रॉ प्लस जेपेग में ही शूट करना चाहिए। अगर आप वेडिंग फोटोग्राफर भी हैं और आपको लगता है कि आपको सारी इमेजेस को प्रोसेस करना पड़ेगा जो आपके लिए फीजिबल नहीं है, बहुत टाइम लग जाएगा, तब भी मैं ये कहूंगा कि अगर आप रॉ प्लस जेपेग शूट करते हैं तो जेपेग आपके पास में रेडी है, लेकिन अगर कुछ जेपेग्स में आपको लगता है कि मैं इनको एनहेंस कर सकता हूं, इसमें एक्सपोजर को करेक्ट कर सकता हूं, डायनेमिक रेंज को बढ़ा सकता हूं, कलर्स बेटर कर सकता हूं, सो अगर आपके पास में उस फाइल की रॉ भी होगी तो आपके लिए ज्यादा बेटर है। मतलब ये कि जेपेग की फिजिबिलिटी आपको मिल जाती है और साथ ही साथ रॉ के ऊपर भी अगर आपकी इमेजेस होती हैं तो आप उनको ज्यादा बेटर तरीके से करेक्ट कर सकते हो।
डेफिनेटली कार्ड ज़्यादा लगेंगे, लेकिन कार्ड्स को इतने महंगे नहीं है कि आप उसको अफोर्ड ना कर सकें। तो आप कार्ड ज़्यादा रखो, ज़्यादा कार्ड्स को भरने दो, लेकिन आपके पास में अगर फीजिबिलिटी होगी करेक्ट करने की अपनी इमेजेस को, तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। सो मेरे हिसाब से आपको हमेशा इसको N E F raw plus JPEG fine में रखना चाहिए। ओके, तो अब नेक्स्ट हम आते हैं इमेज साइज के ऊपर। सो इमेज साइज आपके पास में ऑप्शंस हैं कि लार्ज, मीडियम, स्मॉल। सो आप मीडियम या स्मॉल पे आप क्यों जाओगे मुझे नहीं पता, मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको लार्ज ही रखना चाहिए। सो हमने यहाँ पे लार्ज सेट कर दिया। अब एन ई एफ रिकॉर्डिंग के अंदर जब आप जाएंगे सो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है एन ई एफ रॉ कंप्रेशन, और उसके अंदर आपको मिलता है लॉसलेस कंप्रेस्ड और कंप्रेस्ड। तो मेरे हिसाब से लॉसलेस कंप्रेस्ड के अंदर आपको अपनी इमेजेस को शूट करना चाहिए। इससे फ़ायदा ये होता है कि आपको रॉ का पूरा पूरा डाटा मिलता है, पर स्पेस यहाँ पे कम कंज्यूम होता है। कंप्रेस्ड भी आप यूज़ कर सकते हो, मैंने यूज़ नहीं करी है कंप्रेस्ड फाइल्स, मैं हमेशा जो है लॉसलेस कंप्रेस्ड यूज़ करता हूँ। तो मेरे हिसाब से आपको लॉसलेस कंप्रेस्ड ही यूज़ करनी चाहिए। अगला ऑप्शन आपके पास में है N E F raw bit depth. So यहाँ पर 14 बिट और 12 बिट आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। रॉ जितने ज़्यादा बिट में आप शूट कर सकते हो उतना ही आपके लिए बेटर है, तो हम यहाँ पर 14 बिट के अंदर ही इसको शूट करेंगे। सो, अगला ऑप्शन हमारे पास में यहाँ पर है I S O sensitivity settings. तो इसके अंदर हम जाएंगे और यहाँ पर हम ऑटो I S O sensitivity control को सबसे पहले ऑन कर देंगे। जब आप इसको ऑन करेंगे तो आपको नीचे मिलेगा मैक्सिमम सेंसिटिविटी। तो यहाँ पर हमारे को मैक्सिमम सेंसिटिविटी को सेट करना है, मतलब ये कि आपका कैमरा मैक्सिमम कितने आईएसओ तक जा सकता है। सो मेरे हिसाब से आपको आपके कैमरा को 6400 के ऊपर रखना चाहिए। ये मेरी चॉइस है क्योंकि मुझे लगता है 6400 आईएसओ से ऊपर कोई भी आप कैमरा यूज़ कर लो उसमें कहीं ना कहीं नॉइस आती है। हालांकि मैं जब कैमरा यूज़ करता हूँ तो मैं 800 से ऊपर नहीं जाना चाहता, और जब मैं लाइट्स के अंदर अपने कैमरा को यूज़ कर रहा होता हूँ तो मैं उसको 100 के ऊपर ही रखता हूँ। और अगर मेरे कैमरे के अंदर ऑप्शन है कि मैं और नीचे जा सकता हूँ, जैसे कि मैं Z9 जब यूज़ करता हूँ या Z7 II जब मैं यूज़ करता हूँ तो उसके अंदर मेरे पास ऑप्शन होता है 80 का और 64 का। तो जितना लोएस्ट मेरे को मिलता है आईएसओ, मैं उतने लोएस्ट के ऊपर अपने कैमरा को यूज करता हूं। पर यहां पर Z5 के अंदर 100 है, तो हम यहां पर 6400 मैक्सिमम के ऊपर चले जाते हैं। और दूसरा ऑप्शन यहां पर आपको दे रहा है मैक्सिमम सेंसिटिविटी विद फ्लैश, तो यहां पर इसको भी हम 6400 पर रखते हैं। अगला हमारे पास यहां पर ऑप्शन है मिनिमम शटर स्पीड, इसको हम ऑटो पर ही रहने देंगे। बेसिकली अगर आप इसको चेंज करते हैं तो आपका कैमरा अगर ए मोड के अंदर होगा यानी अपर्चर प्रायोरिटी में होगा या प्रोग्राम मोड के अंदर होगा, तो ऐसे में आपका शटर यहां पर जो मिनिमम आप डालेंगे कि वो यहां तक रहे, जैसे अगर हमने यहां पर वन बाय हंड्रेड कर दिया तो वो वन बाय हंड्रेड के ऊपर रहेगा, लेकिन अगर ऑप्टिमल उसको एक्सपोजर नहीं मिल रहा होगा, मतलब ये कि अगर आईएसओ हमने क्योंकि 6400 पे डाला है, 6400 पर पहुंचने के बाद भी अगर आपके कैमरा को लगेगा कि एक्सपोजर करेक्ट नहीं है, तब वो शटर को घटाना शुरू करेगा, अदरवाइज वो शटर को वन बाय हंड्रेड के ऊपर ही रखेगा। ओके, सो इसको हम ऑटो के ऊपर ही छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर अगली चीज आपके पास में है white balance. So white balance को मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि White Balance के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो आप उसको चेक कर सकते हैं, क्योंकि अगर White Balance को मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन करना शुरू किया तो ये वीडियो कई घंटों का चला जाएगा। ओके, सो White Balance मैं यहाँ पर नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और नेक्स्ट है picture control. So picture control को भी मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि Picture Control के ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूं और उसको भी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसके बाद है मैनेज Picture Control. बेसिकली यहां पर आप अपनी खुद की पिक्चर प्रोफाइल को बना सकते हैं, लोड कर सकते हैं, या आपने जो भी मॉडिफाई किया है उसको यहां पर हम सेव कर सकते हैं। अब अगली चीज है यहां पर कलर स्पेस। कलर स्पेस को जब आप प्रेस करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आता है S R G B, Adobe R G B. अब इसके अंदर हमेशा कंफ्यूजन रहता है कि हमें किस कलर प्रोफाइल के अंदर शूट करना चाहिए। सो, मेरे हिसाब से आपको ज़्यादातर एस आर जी बी में ही शूट करना चाहिए क्योंकि आज की डेट में जितनी भी हम इमेजेस शूट करते हैं वो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के ऊपर ही जाती हैं। पर अगर आप प्रिंटिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं तब आप अडोबे आर जी बी के ऊपर शूट कर सकते हैं। प्रॉब्लम यह है कि जब आप अडोबे आर जी बी के ऊपर अपनी इमेजेस को शूट करेंगे और उसको एक बेसिक से एस आर जी बी मॉनिटर के ऊपर देखेंगे तो आपको कलर्स प्रॉपर दिखाई नहीं देंगे। सो, मेरे हिसाब से एस आर जी बी के ऊपर आपको शूट करना चाहिए क्योंकि आपका जो मॉनिटर होगा वो एस आर जी बी को 100% सपोर्ट करेगा। अगर आप बहुत high end wedding album print करने जा रहे हैं तब आपको अडोबे आर जी बी के ऊपर शूट करना चाहिए और आपके पास जो मॉनिटर है वो मॉनिटर भी अडोबे आर जी बी का होना चाहिए। सो, अगर आपके पास में अडोबे आर जी बी का मॉनिटर है तभी आप अडोबे आर जी बी में शूट करो, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है। एस आर जी बी भी बिल्कुल परफेक्ट आपको कलर स्पेस देगा और आपकी इमेजेस में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब नेक्स्ट आपके पास में एक्टिव डी लाइटिंग।